तो पिछले पार्ट में हमने देखा था कि रैंकिंग कंपटीशन के दौरान यूजे टॉप एट में पहुँच चुका था, जहाँ पर उसने कई सारे पावरफुल कल्टीवेटर्स को हरा दिया था और करंटली अभी उसकी फाइट स्काई बर्निंग सेट के डिसाइपल फेंग जुईबी से हो रही थी, जो कि वैसे तो बहुत ताकतवर है, लेकिन अभी यूजे के सामने उसके अटैक कुछ भी नहीं कर पा रहे थे। यहाँ वो अपनी स्पेशल टेक्निक का भी इस्तेमाल करता है, लेकिन उस टेक्निक को भी यूजे ने बहुत ही आसानी से रोक लिया था, जिस वजह से अब फेंग जुईबी को थोड़ा गुस्सा आ गया था। इसलिए वो एक बहुत ही ज्यादा खतरनाक टेक्निक का इस्तेमाल करने लगता है। यहाँ मास्टर लिंग ने वहाँ के एल्डर को तुरंत ही अरीना में जाकर यूजे को बचाने के लिए भेज दिया था, क्योंकि इस टेक्निक से यूजे को बहुत चोट भी लग सकती थी। अब इस पार्ट की शुरुआत में हम देखते हैं कि फेंग जुईबी ने अपनी उस टेक्निक को सक्सेसफुली एक्टिवेट कर लिया था। इस टेक्निक की वजह से एक पर्पल ड्रैगन वहाँ सामने आता है और सीधा ही यूजे पर जाकर हमला कर देता है। अब इसे रोकने के लिए यूजे ने अभी अपनी स्वॉर्ड आगे कर ली थी, पर इसका कोई फायदा नहीं था। इस वजह से वो थोड़ा सा हटकर अपनी स्वॉर्ड को नीचे लगाता है और फिर अपने हाथ से ही मिस्टिक एनर्जी का इस्तेमाल करते हुए उस ड्रैगन को वहाँ हवा में रोक लेता है। ये चीज देखकर सभी लोग हैरान थे। वो कह रहे थे कि यूजे बेवकूफी दिखा रहा है, क्योंकि इस वजह से उसकी मिस्टिक पावर भी डिस्टर्ब हो सकती है। लेकिन अब यहाँ यूजे अपनी एनर्जी को रिलीज करते हुए उस ड्रैगन को कवर करते हुए उसे डिस्ट्रॉय कर देता है। अब उस ड्रैगन के डिस्ट्रॉय होने की वजह से यहाँ फेंग जुईबी की भी एनर्जी खत्म हो चुकी थी, जिस वजह से अब वो वहाँ घुटनों के बल आ जाता है। दूसरी तरफ हम स्काई बर्निंग सेट के मास्टर को देखते हैं, जो इस वक्त बहुत ही ज्यादा हैरान था और कह रहा था कि ये लड़का सिर्फ अपने हाथों से पर्पल फ्लेम ड्रैगन को कैसे खत्म कर सकता है। अब इस तरफ एरिना में यहाँ एल्डर अनाउंस करते हैं कि यूजे ने ये मैच जीत लिया है और अब वो सेमीफाइनल में पहुंच चुका है। यहाँ यूजे के बहुत सारे फैन बन गए थे, जो कि इस बात से बहुत ही ज्यादा खुश थे। अब यूजे वहाँ एल्डर के पास आते हुए उनसे कहता है कि आप मुझे बचाने के लिए आ रहे थे, इसके लिए आपका शुक्रिया। लेकिन अब तभी एल्डर नोटिस करते हैं कि फेंग जुईबी अपनी जगह पर नहीं है, बल्कि वो तो वहाँ पीछे से यूजे पर हमला करने के लिए आ रहा था। लेकिन यूजे ने भी ये चीज पहले ही नोटिस कर ली थी, इसलिए वो तुरंत ही अपनी स्वॉर्ड को पीछे करते हुए फेंग जुईबी की स्वॉर्ड को तोड़ देता है और उसे वहाँ से दूर फेंक देता है। इससे फेंग जुईबी को बहुत चोट आई थी, जिस वजह से उसका बहुत खून भी बह गया था। लेकिन यूजे यहाँ एल्डर से कहता है कि चिंता की बात नहीं है, क्योंकि उसने फेंग जुईबी को जान से नहीं मारा है। मगर अब इस बात से वहाँ दूसरी तरफ स्काई बर्निंग सेट के मास्टर को गुस्सा आ गया था, इसलिए अब वो तुरंत ही खड़ा होता है और यहाँ यूजे पर हमला करने के लिए आगे बढ़ जाता है। यहाँ पर आने के बाद उसने एल्डर को अलग हटा दिया था और अभी वो अपनी मिस्टिक एनर्जी का इस्तेमाल कर रहा था, जो देखते हुए जैस्मिन यूजे से कहती है कि यूजे को इस मास्टर के अटैक से बचना होगा। अगर मास्टर के हाथ यूजे को टच करते हैं तो इससे यूजे को बहुत ज्यादा चोट आ सकती है, इसलिए अब यूजे सामने से हट जा रहा था। लेकिन इससे उस मास्टर को और ज्यादा गुस्सा आता है और वो अपने पर्पल फ्लेम ड्रैगन को समन कर लेता है।
ये ड्रैगन फैन बी के ड्रैगन से भी ज़्यादा खतरनाक था। इस वजह से यूजे इसे रोकने की बजाय इससे बच रहा था। लेकिन अब जब ये ड्रैगन यूजे पर हमला करने ही वाला था, तभी अचानक से वो ड्रैगन अपने ही आप फ्रीज होना शुरू हो जाता है और इसके बाद अब वहाँ पर यूजे की एंट्री होती है। उसी ने अभी इस ड्रैगन को फ्रीज किया था और अब वो यहाँ आकर इस ड्रैगन को डिस्ट्रॉय भी कर देती है, जो देखकर सभी हैरान थे। यहाँ वो मास्टर यूजे से कह रहा था कि तुम मेरे बीच क्यों आ रही हो, जिस पर यूचेन कहती है कि तुम्हें एक जूनियर डिसाइपल पर हमला नहीं करना चाहिए, तुम्हें अपनी पोजीशन का भी ध्यान रखना चाहिए था। अब वो मास्टर कहता है कि देखो, तुम मुझे मत समझाओ, तुम्हारी पार से बाकी लोग डर सकते हैं, लेकिन मैं नहीं। अब उसकी ये बात यू चैन को बिल्कुल पसंद नहीं आती। वो कहती है कि तुम बस मेरे पेशेंस को टेस्ट कर रहे हो, लेकिन अब वो मास्टर भी अपनी एनर्जी का इस्तेमाल करते हुए पर्पल फ्लेम स्पिरिचुअल स्वॉर्ड को क्रिएट करता है, जो कि बहुत पावरफुल है। अब इसके बाद वो यूचेन के ऊपर हमला कर रहा था, लेकिन यूचेन पहले ही अपनी आइस एनर्जी का इस्तेमाल करते हुए उसकी स्पॉट को पूरी तरह से जमा देती है। यहाँ अभी उस मास्टर को अपना हाथ भी दूर करना पड़ता है, क्योंकि अगर वो ऐसा नहीं करता तो वो भी वहीं पर फ्रीज हो जाता। अब यहाँ यूचेन ने उस स्वॉर्ड को डिस्ट्रॉय कर दिया था और इसके बाद अब वो एक बड़ा सा आइस क्रिस्टल क्रिएट करती है और उससे उस मास्टर पर हमला कर देती है। अभी सभी लोग देखते हैं कि इस अटैक के बाद वो मास्टर नीचे गिर चुका है और साथ ही अभी उसकी हालत भी बहुत ही ज़्यादा खराब है। ये देखकर सभी लोग हैरान थे और कह रहे थे कि you Chen king phase मासिज्म लेवल पर पहुँच चुकी है। वैसे अभी क्विंगयू और उसकी दोस्त भी हैरान थी और सोच रही थी कि आखिर यू चेन ने इंटरफेयर क्यों किया, लेकिन फिर उन्हें याद आता है कि यू चेन पहले भी यू चे की मदद कर चुकी है। वैसे अब यहाँ एरिना में फेंग आता है और यू चेन से माफ़ी मांगते हुए कहता है कि हमारे मास्टर को अपने ही एक डिसाइपल को चोट लगने की वजह से गुस्सा आ गया, उन्हें माफ़ कर दीजिए। जिस पर यू चेन कहती है कि तुम्हें मुझसे माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद अब फेंग यहाँ मास्टर लिंग से माफ़ी मांग रहा था। अब मास्टर लिंग कहते हैं कि वैसे तो स्काई बर्निंग सेक्ट ने गलती की, लेकिन उन्हें इस चीज़ की अच्छी तरह से सजा मिल चुकी है। और दूसरी चीज़ ये है कि कि यूचे को भी मास्टर की वजह से कोई चोट नहीं आई है, इस वजह से तुम्हें इस बार के लिए माफ़ कर दिया जाता है, लेकिन आगे से ऐसी कोई गलती नहीं होनी चाहिए। अब फेंग यहाँ मास्टर लिंग और यू चेन दोनों को ही थैंक्स कहता है और वैसे अभी यू चे भी यू चेन को थैंक्स कहने वाला था, पर यू चेन उसकी बात पर ध्यान नहीं देते हुए वहाँ से चली जाती है। इसके बाद अब एल्डर यहाँ पर अनाउंस करते हैं कि अगला मैच जियाओ सेक्ट से जियाओली और क्विंग यू के बीच होने वाला है। अब ये बात सुनकर यहाँ युआन बाओ बहुत ही ज़्यादा खुश था। अब यहाँ बैटल एरिना में हम देखते हैं कि जियाओली और किंग यू दोनों आमने सामने आ चुके थे।
क्विंग अभी याद कर रही थी कि कल ही रात यूशन ने उससे कहा था कि उसकी फाइट जियाओली से होने वाली है, इस वजह से वो अपनी पूरी पावर का इस्तेमाल ना करे और अपनी ट्रू स्ट्रेंथ को शो ना करे। तो अब यहाँ पर लड़ाई शुरू होती है, जिस दौरान हम देखते हैं कि जियाओली अभी क्विंग यू पर कई तरह के हमले कर रहा था, लेकिन क्विंग यू उसके हर एक अटैक से बच रही थी। वैसे वो बीच-बीच में अपने कुछ नॉर्मल अटैक्स कर देती थी, जिस वजह से जियाओली को कुछ ज्यादा खास चोट नहीं लग रही थी। पर जियाओली फिर भी कह रहा था कि मानना पड़ेगा तुम ताकतवर हो, क्योंकि तुमने मेरे हर एक अटैक को रोक लिया। अभी वहाँ दूसरी तरफ जियाओ सेक्ट के मास्टर कह रहे थे कि मैंने जियाओली से पहले ही कहा था कि अपने ओपोनेंट को कम ना समझे, कहीं जियाओली कोई गलती ना कर बैठे। अब इस तरफ बैटल ग्राउंड में हम देखते हैं कि जियाओली यहाँ अपने बहुत पावरफुल टेक्निक का इस्तेमाल करता है, जिसे फैंसी स्वॉर्ड टेक्निक कहते हैं। लेकिन यहाँ इस टेक्निक को भी क्विंग यू ने आइस क्रिस्टल लोटस की मदद से रोक लिया था, जो देखकर जियाओली अभी बहुत ही ज्यादा हैरान था। दूसरी तरफ यान बाओ कह रहा था कि सिस्टर सिर्फ जियाओली के अटैक को रोक रही है, वो खुद से कोई अटैक क्यों नहीं कर रही। इस पर यूचे कहता है कि शायद क्विंग यू जियाओली को थकाने की कोशिश कर रही है, जिससे वो उसे इजीली हरा सके। पर तभी जैस्मिन यूचे से कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, अगर क्विंग यू चाहे तो वो सिर्फ फाइव मूव्स के अंदर जियाओली को हरा सकती है। अब ये सुनकर यूचे हैरान था। यहाँ पर जैस्मिन बताती है कि क्विंग यू के पास हेवनली मैजेस्टिक वेन्स है, साथ ही उसके पूरे 54 मेरिडियंस भी अनलॉक है और इसके साथ साथ उसके पास इनफाइनाइट मिस्टिक इक्विजिट बॉडी है जो कि बहुत रेयर है और ऐसी बॉडी कई हजारों सालों में किसी एक के पास ही देखने को मिलती है। ये सब सुनने के बाद यूजे बहुत ही ज्यादा हैरान हो गया था, लेकिन उसे भी ज्यादा कुछ समझ नहीं आया था। अब हम वापस से यहाँ बैटल एरिना में देखते हैं कि अभी जियाओली की हालत खराब थी, उसका कोई भी अटैक क्विंग यू को डैमेज नहीं पहुंचा पा रहा था। इस वजह से वो हड़बड़ी में फिर से फेंगजी स्वॉर्ड टेक्निक का इस्तेमाल कर रहा है और इस बार वो अपनी पूरी एनर्जी लगा देता है, लेकिन अंत में इस टेक्निक को भी क्विंग यू ने एक ही अटैक के साथ डिस्ट्रॉय कर दिया था। पर अब इसी वजह से जो एनर्जी फैलती है वो आसपास के बैरियर को भी डिस्ट्रॉय कर देती है। अभी सभी को लग रहा था कि ये मैच यहीं पर ओवर हो चुका होगा और शायद इन दोनों के बीच ड्रॉ हो चुका है, लेकिन अब क्विंग यू और जियाओली दोनों ने ही हार नहीं मानी थी। अब जियाओली यहाँ जिंग शेन स्वॉर्ड का इस्तेमाल करता है और कहता है कि फादर ने सही कहा था, मुझे तुम्हें कमजोर नहीं समझना चाहिए था। वैसे अब इस नई टेक्निक की वजह से उसकी स्वॉर्ड अपना शेप चेंज कर लेती है। ये देखते हुए वहाँ उसके मास्टर भी हैरान थे। वो कह रहे थे कि अब जियाओली नहीं हार सकता, ये मैच वही जीतेगा। लेकिन अब जब जियाओली यहाँ क्विंग यू के ऊपर हमला करने के लिए आगे बढ़ने वाला था, तभी अचानक से उसकी पूरी बॉडी फ्रीज हो जाती है और उसकी स्वॉर्ड भी उसके हाथ से नीचे गिर जाती है और कुछ देर बाद वो भी पूरी तरह से फ्रीज होकर नीचे गिर चुका था। पर अब उसकी बॉडी वापस से नॉर्मल भी होने लगी थी।
ये देखते हुए उसके सेट के वो मास्टर को गुस्सा आता है और वो यहाँ क्विंग्यू पर हमला करने के लिए नीचे आ जाते हैं। लेकिन तभी एल्डर ने वहाँ पर आकर उस मास्टर को रोक लिया था। एल्डर उससे कहते हैं कि तुम्हें तो क्विंग्यू को thanks कहना चाहिए, क्योंकि शुरुआत से ही वो अपनी पार को रोक रही थी, जिससे जियाओली को ज़्यादा चोट ना लगे, वरना अब तक जियाओली बुरी तरह से इंजर्ड हो चुका होता। अब वो एल्डर भी बात मान लेता है और जियाओली के पास आ जाता है। वैसे अब इसके बाद यहाँ से सीन चेंज होता है और सीधे रात का सीन आ जाता है। यूजे यहाँ जैस्मीन से पूछ रहा था कि दोपहर में उसने जो बात कही थी उसका मतलब क्या था, तो अब जैस्मीन उसे डिटेल में बताना शुरू करती है। वो कहती है कि क्विंग्यू के पास इनफाइनाइट मिस्टिक एक्विजिट बॉडी है, इसका मतलब उसके पास एक इनफाइनाइट एनर्जी सोर्स है, वो भी खुद उसकी बॉडी के अंदर ही, और इस चीज को अवेकन करने के बाद वो बहुत ही ज्यादा पावर का इस्तेमाल कर सकती है। लेकिन एक तरह से देखा जाए तो ये उसके लिए खतरा भी है, क्योंकि इसके ही कारण वो एक अल्केमी फर्नेस की तरह यूज भी की जा सकती है। अब यहाँ यूजे को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। जब वो डिटेल में पूछता है तो यहाँ जैस्मीन कहती है कि इनफाइनाइट एनर्जी सोर्स होने के कारण कोई भी ताकतवर कल्टीवेटर उसका यूज करना चाहेगा। इस वर्ल्ड में दो तरह की एनर्जी सोर्सेस, यिन एनर्जी और यांग एनर्जी, और जिस एनर्जी से क्विंग्यू बिलोंग करती है उसकी अपोजिट एनर्जी का कोई स्ट्रॉन्ग कल्टीवेटर अगर मिलता है तो वो हमेशा क्विंग्यू का यूज करने का सोचेगा। अब यूजे पूछता है कि क्या क्विंग्यू को ये बात पता नहीं है, जिस पर जैस्मिन कहती है कि बिल्कुल उसे ये सब पता नहीं है, वो सिर्फ खुद को दूसरों से अलग समझती है। अब इसके बाद यहाँ से सीन चेंज होता है और हम एल्डर कुन को देखते हैं जो कि इस वक्त एक क्रिस्टल के थ्रू तियान we sword reason के यंग मास्टर से बात कर रहे थे। वो यंग मास्टर यहाँ पर कहता है कि आपने खुद से मुझे याद किया, ऐसा पहले तो कभी नहीं हुआ, आप मुझसे क्या कहना चाहते हो? जिस पर एल्डर कुन कहते हैं कि मैंने सुना है कि तुम्हें किसी इनफाइनाइट मिस्टिक एक्विजिट बॉडी की तलाश है, तुम ये सुनकर खुश होगे कि मुझे एक ऐसी बॉडी मिल चुकी है, अगर तुम इंटरेस्टेड हो तो मुझे बता सकते हो। ये सुनकर यंग मास्टर हैरान था। वो चिल्लाते हुए कहता है कि बिल्कुल, मुझे थोड़ा डिटेल में बताइए। अब यहाँ एल्डर कुन हंसने लगते हैं और अब सीन चेंज होता है और अगले दिन पर आ जाता है जहाँ सेमीफाइनल स्टार्ट हो चुका था और यूजे की फाइट लिटिल जी के साथ होने वाली थी। लिटिल जी अभी भी यूजे को बॉस कहकर बुला रहा था जैसा कि उसने प्रॉमिस किया था। तो इस पर यूजे कहता है कि कमाल है, मुझे लगा कि तुम अपना प्रॉमिस भूल चुके होगे। इस पर लिटिल जी कहता है कि नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, पर वो ये भी कहता है कि अब मैं बहुत स्ट्रांग हो चुका हूँ, इस वजह से इस बार मैं ही जीतूंगा। अब उनमें लड़ाई शुरू होने वाली थी, लेकिन इसके पहले यहाँ लिटिल जी अपनी तियान यांग स्वॉर्ड को निकालता है। इसे देखकर सभी लोग हैरान थे क्योंकि ये तियान सैन मैनर की थ्री डिवाइन स्वॉर्ड में से एक है। दूसरी तरफ मास्टर लिंग भी अभी हैरान होकर कह रहे थे कि आखिर इसने शुरुआत में ही तियान यांग स्वॉर्ड क्यों निकाल ली। इस पर उनके साथ बैठा डिसाइपल कहता है कि पिछली बार लिटिल जी यूजे से हार गया था, इस वजह से वो इस बार यूजे को ही हराना चाहता है। अब इस तरफ़ हम देखते हैं कि लिटिल जी यूजे पर हमला कर रहा था, पर यूजे ने भी अपनी हेवी स्वॉट निकाल ली थी और इसके बाद अब वो भी आगे बढ़ गया था। उन दोनों के अटैक्स टकराते हैं, जिसकी वजह से वो आसपास का बैरियर हिलने लगता है, पर बाकी के डिसाइपल्स ने उस पर अपनी एनर्जी डालते हुए उसे बचा लिया था। लेकिन अब इसके बाद यहाँ लिटिल जी यूजे के आसपास बहुत ही तेज़ी से घूमने लगा था। साथ ही वो बार बार उसकी तरफ़ स्वॉट भी फेंक रहा था, लेकिन यूजे हर बार उसकी स्वॉट से बचते हुए उसे रोक लेता है, जिस वजह से लिटिल जी को और ज़्यादा गुस्सा आने लगा था। अब वो रुकता है और अपने स्वॉट को कई सारे क्लोन बनाता है और यूजे पर हमला करना शुरू कर देता है। लेकिन इनसे भी यूजे बहुत ही स्पीड के साथ भागते हुए बच रहा था। कुछ देर बाद वो गोल घूमते हुए यहाँ लिटिल जी के बिल्कुल नज़दीक से निकलता है, जिस वजह से अभी लिटिल जी के सारे स्वॉट क्लोन्स उसी की तरफ़ बढ़ रहे थे। लेकिन लिटिल जी को पता है कि उन्हें कैसे रोकना है। वो उसमें से असली वाली स्पॉट को पकड़ लेता है, जिसकी वजह से सारे क्लोन और वो टेक्निक रुक जाती है। अभी यूजे को भी ये चीज़ पता चल चुकी थी कि इस टेक्निक को कैसे रोकना है और इस वजह से जब लिटिल जी फिर से इस टेक्निक का इस्तेमाल कर रहा था तो यूजे अपनी जगह से नहीं हटता और इसी के कारण एक स्वॉर्ड उसके कंधे के पास जा लगती है, जो कि असली वाली थी और इससे यूजे का ब्लड भी उस स्वॉर्ड पर लग जाता है। अभी उसने असली स्वॉर्ड पकड़ ली थी, जिस वजह से यहाँ पर लिटिल जी की वो टेक्निक बेकार जाती है। अब यूजे कहता है कि तुम अब इस टेक्निक का इस्तेमाल नहीं कर सकते। साथ ही यूजे उसकी स्वॉर्ड भी वापस कर देता है, क्योंकि बिना स्वॉर्ड के लिटिल जी लड़ नहीं सकता। इस तरफ़ मास्टर लिंग इस चीज़ को देखकर हैरान थे। वो तुरंत ही अपने डिसाइपल से कहते हैं कि वो लिटिल जी को एक दूसरे स्वॉर्ड दे। इसके बाद उसने यहाँ तियान युआन स्वॉर्ड लिटिल जी को दे दी थी, जो कि दूसरी डिवाइन स्वॉर्ड है। ये देखने के बाद सभी लोग बहुत ही ज़्यादा हैरान हो चुके थे, क्योंकि अब लिटिल जी दो डिवाइन स्वॉर्ड के साथ यूजे से फाइट करने वाली है। लेकिन अब इसी के साथ ये पार्ट यहीं पर एंड होता है।